Morning to all my dear students. How are you? I hope you all are fine. I'm also fine. And this is my third video of English class U.K.G. Today's topic sound of I. ठीक है, तो प्रीवियस क्लास में हमने क्या पढ़ा था? साउंड ऑफ ई। ठीक है, मीन्स कि कल। और हम लोग वॉवल में सबसे पहले एक बात बताओ, आप लोग, आप लोग को बताया था ना फाइव वॉवल होते हैं, याद है सबको? ओके, मैं फिर से एक बार बोल देती हूँ। A E I O U, five vowel होते हैं और हमको ये फाइव वॉवेल्स का साउंड पढ़ना है। ठीक है, तो हम लोगों ने ए का पढ़ लिया, ई का पढ़ लिया, अब हम लोग आई का पढ़ेंगे। ठीक है, तो आई से हम लोग साउंड ऑफ आई से मैंने यहाँ पे टेन वर्ड्स लिखा है। ठीक है, उसको हम पढ़ेंगे और आपको नोट करना है और घर में याद करके अपने पेरेंट्स को सुनाना है, कॉपी पे भी लिखना है। ठीक है, ओके स्टार्ट। जैसे यहाँ देखो बी आई टी लिखा हुआ है, तो अगर हमको पढ़ने आ जाए तो बहुत अच्छे, नहीं पढ़ने आए तो हम कैसे पढ़ेंगे? ब ई ट बिट। ठीक है, ऐसे करके हम लोग प्रोनाउंसिएशन करके पढ़ सकते हैं। ठीक है, और जब नहीं समझ में आया तो आप मेरी वीडियो देखकर पढ़ सकते हो। तो देखो B I T bit, P I N pin, P I G pig, B I N bin, T I N tin, L I P lip, F I N fin, K I D kid, B I G big, H I T hit. तो ये सब क्या हो गया? साउंड ऑफ आई से। यहाँ पे आई मीन है, ठीक है, और हम लोग ने L I E lip, L I P lip, ठीक है, तो यहाँ पे आई पे जोर दे रहा है, ये बीच में भी है और हम इसलिए ये साउंड ऑफ आई से है। और जितने भी वर्ड्स यहाँ पे टेन लिखे ये सब साउंड ऑफ आई से। तो आपसे कोई पूछता है कि साउंड ऑफ आई से तुम हम फाइव वर्ड्स बताओ, टेन वर्ड्स बताओ, टू वर्ड्स बताओ, बोलता है तो हम लोग ये पढ़ सकते हैं। ठीक है, ये बता सकते हैं। ठीक है, तो आप लोग इसको नोट कर लीजिए। एंड uh, हम लोगों ने कल एक रैम्स पढ़ा था, तो आप लोग याद किए हो? ठीक है, तो आज फिर से मैं वही रैम्स पढ़ाऊँगी, आप लोग को अच्छे से याद कर लेना है। उसके बाद कल मैं दूसरा रैम्स पढ़ाऊँगी, हिंदी रैम्स पढ़ाऊँगी कल। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। Thank you God for the world so sweet, thank you God for the food we eat, thank you God for the bird that sing, thank you God for the everything. Okay, तो आप लोग को ये रैम्स को सुनना है, मेरे साथ साथ पढ़ना है और याद करके अपने मम्मी पापा को सुनाना है। ठीक है बच्चों, तो आप अपनी होमवर्क को कंप्लीट कर लीजिएगा, फिर मैं आगे नेक्स्ट क्लास में आपको नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट टॉपिक पे आऊँ, पढ़ाऊँगी। And take care, thank you.